BREAKING NEWS, आज के डेट में ICAI का इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, जो लोग भी CA intermediate and CA final का नवंबर 23 में एग्जाम दिए हैं उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्लीज स्टूडेंट्स इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा CA intermediate and CA final students के साथ। अभी आगे चल के CA new course May 24 related बहुत सारा अपडेट आने वाला है, तो आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि सीए रिलेटेड एक भी अपडेट मिस ना हो पाए। प्लीज स्टूडेंट सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशन बाद में जानते हैं, कुछ गाइडलाइन को जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं वेरिफिकेशन के बारे में। तो वेरिफिकेशन में सिंपल वे में समझते हैं, आप चाहो तो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर के ये गाइडलाइन को देख सकते हो। अगर आप लोग वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई करते हो तो क्या चीज़ चेक होता है, तो ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा। दो चीज़ चेक होता है, ऐसा कोई आंसर जो कि ICAI चेक नहीं कर पाया तो उसको देखता है, और दूसरा किसी भी टाइप का टोटलिंग एरर हो, हो सकता है कि कुछ सेक्शन में टोटलिंग एरर हो या ओवरऑल जो कि फ्रंट पेज पे लिखा जाता है वहां पे टोटलिंग एरर हो, तो यही चीज चेक करता है वेरिफिकेशन में। तो अगर आपको अप्लाई करना है तो आप लोग सीए इंटरमीडिएट या CA Final का आपका जैसा भी रिजल्ट आया है, अगर निगेटिव आया है, कुछ मार्क्स से फेल कर गए हो या कुछ मार्क्स से आपका एग्जाम्पशन छूट गया है, तो आप लोग चाहो तो अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए कितना फी लगेगा, तो आपको 100 रुपया पर सब्जेक्ट लगेगा। मैक्सिमम आपको 400 या 4 पेपर के लिए करवाओ 400, 8 पेपर के लिए भी करवाओगे फिर भी 400 लगेगा। तो 2 पेपर के लिए करवाएंगे तो कितना रुपया, 200 रुपया पर पेपर आपको 100, मैक्सिमम 400 ही लग सकता। आप आठों पेपर को वेरिफिकेशन में अप्लाई करोगे तो आपको 400 रुपया लगेगा। किनको अप्लाई करना चाहिए, देखो स्टूडेंट्स, अगर आपको लगता है 2-3 मार्क्स से एग्जाम्पशन छूट गया है या आपका रिजल्ट पास होने से बच गए या मैक्सिमम 10 नंबर से भी बच गए हो, पैसा को नहीं देखना चाहिए, खुद का सेटिस्फैक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। 30 दिन के अंदर में आपके मेल पे रिजल्ट आ जाएगा, वहां पे बताया जाएगा आपका मार्क्स बढ़ा नहीं बढ़ा, लिख करके बता दिया जाएगा। तो अगर आप लोग चाहो तो वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब आपके मन में डाउट आ सकता है ना कि वेरिफिकेशन रिजल्ट किस पे डिक्लेयर होगा, तो आपके मेल बॉक्स में आएगा, 30 दिन के अंदर में डिक्लेयर हो जाता है जनरली तौर पे। तो अगर आप लोग थोड़ा बहुत मार्क्स से फेल कर गए हो या आपका एग्जाम्पशन बच गया है, छूट गया है एग्जाम्पशन, then आप ऐसे केस में क्वेश्चन नहीं पूछना, सीधा वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई कर दो। देखो वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई करोगे क्या मार्क्स कम हो सकता है, जिसका जवाब है जी हाँ, बट बहुत ही रेयर चांस है कि मार्क्स कम भी होता है। ठीक है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में है, मैंने बता दिया। देखो एक और चीज़ जो डाउट आता है, मान लेते हैं आपने 20 मार्क्स का क्वेश्चन था, 20 मार्क्स का उसको अटेम्प्ट किया, 10 नंबर मिला, एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। जब आप वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई करोगे ना, 10 नंबर मिल गया, इसका ये मतलब वो, वो क्वेश्चन चेक हो चुका है, वो आंसर माफ करना चेक हो चुका है। 10 के जगह पे दोबारा बार में वो ना 11 कर सकता ना 9 कर सकता। तो वेरिफिकेशन में क्या चेक होता, अगर अभी तक भी समझ नहीं आया तो वीडियो को स्टार्टिंग से फिर से देख लीजिएगा। तो अब सिंपल वे में समझ लेते हैं सर्टिफाइड कॉपी में क्या डिफरेंस है। तो वेरिफिकेशन इसके अंदर इंक्लूडेड होता है, साथ में आपको सर्टिफाइड कॉपी मिलता। कोई डाउट, सिंपल लैंग्वेज में, बाकी आप डिटेल में गाइडलाइन को पढ़ सकते हो।
ओह, तो आपके मन में आ जाएगा फिर से इंस्पेक्शन में क्या डिफरेंस है। इसमें भी वेरिफिकेशन इंक्लूडेड होता है, साथ में आपको सर्टिफाइड कॉपी मतलब मिलता नहीं है, मेल पे आता नहीं है। आपको क्या करता है कि ICAI का हेडक्वार्टर दिल्ली में, वहां पे बुलाया जाता है, मेल पे सारा डिटेल आ जाएगा कौन से एड्रेस पे आना है और टाइम भी आ जाता है कौन से डेट में जाना है, तो उस डेट में जा करके आपको मिलता है सर्टिफाइड कॉपी देखने को। ICAI वेबसाइट के थ्रू सर्टिफाइड कॉपी के लिए अप्लाई करोगे तो 30 दिन के अंदर में क्या बोलते हैं कि आपका सर्टिफाइड कॉपी मेल पे आ जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट बात, सर्टिफाइड कॉपी के लिए अप्लाई करेंगे तो पर कॉपी कितना लगेगा, 500। पर कॉपी आपको 500 पे करना पड़ेगा ICAI वेबसाइट के थ्रू जाओगे तो। गाइडलाइन में क्लियर यहाँ पे लिखा हुआ है कि दोबारा से पेपर चेक नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ कौन सा क्वेश्चन नहीं चेक हुआ या जितने भी टाइप का टोटलिंग एरर हो, चाहे फ्रंट पेज का टोटलिंग एरर हो ओवरऑल, या नहीं तो मतलब सेक्शन वाइज टोटलिंग एरर, ऐसा भी हो सकता है ना, किसी भी टाइप का टोटलिंग एरर हो उसको देखा जाता है। ठीक है, ये सब चीज़ तो बता दिए। ब्रेकिंग न्यूज क्या है, तो ब्रेकिंग न्यूज ये है कि वेरिफिकेशन विंडो का ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट आ चुका है। Verification window CA intermediate and CA final November 23 का ओपन होगा 10 जनवरी 2024 11 AM से, और आखिरी डेट क्या होगा 8 फरवरी 2024। इस बीच में अप्लाई कर सकते हो, 100 रुपया पर कॉपी लगेगा। कैसे अप्लाई करना, कल के डेट में तो विंडो ओपन हो रहा है, लाइव डेमो वीडियो इस चैनल पे 11 बजे देखने को मिल जाएगा। सर्टिफाइड कॉपी के लिए अप्लाई करना या इंस्पेक्शन से रिलेटेड अप्लाई करना CA intermediate and CA final November 23 का स्टूडेंट्स, तो कल के डेट यानी कि 10 जनवरी 2024 11 AM से ओपन हो रहा है और आखिरी डेट होगा 7 फरवरी 2024। तो कैसे अप्लाई करना, कल के डेट में ये भी इस टॉपिक पे भी डिटेल वीडियो आ जाएगा। एक और तरीका होता है सर्टिफाइड कॉपी का अप्लाई करने का, RTI के थ्रू मात्र 10 रुपया में आप लोग अप्लाई कर सकते हो, सारे पेपर मंगवा सकते हो अपने घर पे, मेरा मतलब है मेल पे आएगा। देखो आप चाहो तो आज के डेट में भी अप्लाई कर सकते हो, मेरे हिसाब से आज के डेट में प्रॉब्लम हो सकता है, कल थोड़ा सा वेट कर लो, कल के डेट में RTI के थ्रू भी डिटेल वीडियो आ जाएगा। आप लोग चाहो तो इंतजार करो थोड़ा सा। आई होप कि वेरिफिकेशन विंडो, सर्टिफाइड कॉपी या इंस्पेक्शन, RTI, इस सब से रिलेटेड आपका डाउट क्लियर हो गया। कब कब देखने को मिल सकता है इस टॉपिक पे भी डिटेल वीडियो जल्द आ जाएगा। कल के डेट में 11 बजे के बाद सारा वीडियो देखने को आ जाएगा chartered studies के यूट्यूब चैनल को, तो अभी से सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। और इसके रिलेटेड जितना सारा आपके मन में डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछ दो, क्योंकि मैं जब वीडियो बनाऊं लाइव डेमो तो उस वीडियो में वो डाउट को क्लियर करते हुए जाएं। बस लास्ट में छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे स्टूडेंट्स, आप लोग विश्वास नहीं करोगे, कल रात में भी नहीं सोया और अभी भी लगातार काम कर रहा हूं, आप लोगों का से लगातार बात कर रहे हैं। पता है मुझे बहुत सारा डाउट है, सारे टॉपिक पे डिटेल वीडियो धीरे धीरे आ जाएगा, आज के डेट में ही कंप्लीट हो जाएगा, चाहे सुबह के 5 क्यों ना बज जाए। आप लोग चाहो तो कमेंट बॉक्स में रिजल्ट भी शेयर कर सकते हो। जो लोग पास कर गए कॉन्ग्रेचुलेसन, जो लोग पास नहीं किए कोई बात नहीं है, मई 24 में मन लगा के पढ़ेंगे और वहां पे पास करेंगे।